तो लास्ट क्लास में हमने ब्रायोफाइटा तो कंप्लीट कर ही लिया था अब बात करते हैं अब बहुत इंपॉर्टन्ट है यह इसके बारे में कुछ जेनरल करेक्टरिस्टिक देखते हैं कहां है क्या है कहते हैं पाइटा मतलब मैंने बताई दिया प्लांट के लिए इसके पत्ते छोटे छोटे होते हैं विंग लाइक होते हैं विंग्स तो होते ही नहीं थीक है यह ब्यार इंपॉर्टन्ट है यह नॉन सीडेड यानि इसमें सीड का फॉर्मेशन नहीं होता स्पर्म मतलब क्या होता है पता है तुम लोगों को दोस्तों स्पर्म मतलब होता सीड क्या होता सीड ब लोग Tiger जैसे जीम्नो सपर्म बहिए आ जीसमें सपर्म एंजी उसका मतलब यह दोनों कैसे होंगे दोस्तों सीड वालन क्यासे होंगे दोनों सीड वाले बट टेरीडोफाइटा आ रहा है कि इसमें सपर्म सफिक्स नहीं आ रहा है यह कैसे होंगे नॉन बोलो कोई दिक्कत है क्या अच्छा जिम्नोस्पर्म ऐसे प्लांट होते हैं ध्यान से सुनो सीड तो है उसमें है तो सीड तो है बट सिल्ट प्लांट से धर्ती के ऊपर पहले फर्स्ट वांत्व दिक्कत होणा ने चाहिए यह पहले अब बोलू कि फर्स्ट लैंड प्लांट कौन सा है तो क्या बोलों गैं जबौलोगा ब्रायोफाइट वेरी गट व्राइओ फाइट लेकिन मैं बलूगा फ्र्स्ट वैस्क यह आाई पाइप लैना रघभाई पानी थो ल म た इसका मतलब छोटे-चोटे छोटे पत्थरों पर चिपके हुए थे तो इनको तो पत्थरों पेचे पक पकने की जरूर्थ नहीं जब भॉस्षा сам जाए थोड़े से बड़े हो तो महारे मन में गवार सवाउल जोगा पर तो जरूरी नहीं को पानी के आस-पास रहना यह तो पानी के दूर भी रह सकते हैं क्योंकि अब तो जाइलम फ्लोयम भी आगया तो हाँ यह पानी से दूर भी रह सकते हैं तो हाँ यह पानी से दूर भी रह सकते हैं इसलिए हमारे गमले में देखो यह गमले में सजाये ग अगर हम देखें परपस से तो हमें पता चलता है यह पहले ऐसे प्लांट थे जिनके पास वैस्कुलर टिशू था तो बोलोगे ओके अब इनका भी वही कानी है कूल डैंप शेडी प्लेसस में पाए जाते हैं और में ग्रोव वेल इन सैंडी स्वाइल कंडिशन और सकते हैं क्योंकि पानी का इनको वैसा कुछ जरूरत नहीं या जैसा ब्राइव फाइटा को चाहिए था ठीक है ठीक है यूनो इन ब्राइव फाइट डॉमिनेंट फेज इन देर लाइड साइकलिस गयमितों तुम जानते हो कि गयमितों फाइटिक होहां पर डॉमिनेट करता था है is sporophyte इंड कर देड के लिए कुछ देर के लिया रिया था एक दिन दो दिन चार दिन के लिए और हाय थे थो लेकिन घप्लेट फाइटिक तो हमेंचा रहता था मे plant body is sporophyte और इनको रूट में, stem में, leaves में बाट सकते हैं, है न, true लिखा है, यहां पर root-like, stem-like, leaves-like, बाते नहीं हो रहे हैं, ठीक है, आईए, यह सो, these organs have well-differentiated vascular tissues, कौन-कौन से और यह है, यह तीन और इन बोथ teridophyta and gymnosperm, xylem-lax vessels, यह बहुत important है, याद रखना है, phloem-lax, sieve tubes and companion cells, यानि, तुम xylem के बाड़े में पढ़ोगे दोस्तों, तो उसके, वो बनते हैं कुछ cells दें, है न, जैसे xylem trackets, xylem vessels, xylem parenchyma, xylem fiber, ठीक है, तो इन सब cells से मिलके, xylem एक पुरा का पुरा tissue बनता है, जिसमें, gymnosperm और teridophyta में, xylem के अंदर vessels नहीं पाया जाता है, तुम बोलोगे ठीक है, बहुत अच्छी बाड़, अभी ये vessels क्या होता है, anatomium बताएं, अभी के लिए समझ जाओ, बस, उसके बाद, phloem-lax, sieve tubes, phloem के अंदर sieve tube नहीं होता, और companion cell भी नहीं हो जिमनों में, ठीक है, डूसरी बात, cambium इसमें absent होता है, cambium ring, तुम बोलोगे, अच्छा, cambium ring क्या होता, अभी दिखाते हैं, ये पेड़ जब होता है, दोस्तों, पेड़ को हम काटते हैं, तो इसके उपर ऐसे, इसके उपर ऐसे, ऐसे rings तुम को देखने को मिलेगा, देखे इस रिंग को हम लोग कहते है, cambium, क्या कहते है, cambium, अब क्या होता है, फिर anatomy में बताएंगे, फिर से, अना, anatomy of flowering plant, तो cambium इसमें absent होता है, taridophyta में, क्या होता, absent, बोलो कोई दिक्कत, नहीं, इसके अलावा में बात करूं, they generally do not exhibit secondary growth, इनके अंदर secondary growth generally नहीं होता, therefore, they are herbs और shrub-like plants, तुम बोलो कि सर, secondary growth क्या होता है, इसको थोड़ा समय बता देता हूँ, एक plant है, मानले, यह plant है, यहाँ पे इसके, meristometric tissue है, यहाँ पे, यहाँ इसके, meristematic tissue है, meristematic cells क्या करता है, divide करता है, plant grow करता जाता है, plant grow करता जाता है, अब यहाँ grow कर दिया, फिर कुछ समय बाद और grow करता है, लेकिन तुम्हें पता है, यहाँ पर जो cells थे न, permanent cell, हाँ, पहले यह भी meristematic थे, अब बन गया है permanent, नहीं समझ मैं है, तो दिक्कत मत करना, anatomy में बताएंगे, यह permanent cell क्या करता है, देखता है याँ, अब तो मेड़ा भी समय आगया grow करने का, तो अब यह भी grow करते हैं, और चोड़ा ही बढ़ जाता है, प्लांट का, देख रहो, अब फ्लांट थोड़ा चोड़ा हो, ऐसा, वाइड, तो एक meristematic cell, ध्यान से सुनिया है, एक meristematic cell बनता है permanent cell, क्या बनता है, permanent cell, PC, क्योंकि यह भी पहले यहाँ पर बना होगा, किस से बना होगा यह बना होगा, फिर से यह वाइड करता है, ग्रो कर रहा है, तो इस तरह के ग्रोथ को कहते हैं, secondary growth, तो इस तरह का growth देखने को नहीं मिलता है, इसमें जिए यह क्या होते हैं, हर भी अश्रव लाइक, चोटे-चोटे होते हैं, ज्यादा वाइड भी नहीं होते हैं, देख लो यहाँ पर ज successful लिखा हैं, क्यों? अभी बताते हैं, because they also need water for fertilization, on the basis of least, teridophyte, or of two types, इनको fertilization के लिए बस पानी की जरूरत होते हैं, तुम बोलोगे, sir, कुछ-कुछ तो लिखा है, sandy soil वाले condition में भी रह जाते हैं, yes, sandy soil वाले condition में भी रह जाते हैं, ठीक है, तो इनको fertilization के लिए, लेकिन पानी का जरूरत पड़ता है, इन सब में special adaptation होता है, जो sandy soil में पाये जाते हैं, लेकिन यह पानी से दूर भी पाये जाते हैं, यह पानी से दूर भी पाये जाता है, 50-50 chance है, 50% teridophyta देख तो यह सब पानी के आस-पास थोड़ी रहता हमारे गर में, यह लेकिन बहुत सारे पानी का जरूरत है, जिनको पानी का जरूरत है, पानी का जरूरत है, पानी का जरूरत है, क्यों? क्योंकि उनका गैमिट उड़के जाएगा, पानी में तैर के जाएगा, इसलिए इनको भी successful plant नहीं कहा जाता, तुम बोलोगे ठीक है, अब teridophyta होते दो तरह के हैं, इस पे स्मालर, while the leaves are larger, they are known as mega philus, leaves देखो बस, stem को भी छोड़ दो, leaves अगर large है, तो क्या word use करेंगे, mega, क्या बोलेंगे, mega, mega, mega मतलब large, और दूसरे में leaves, अगर smaller है, तो क्या word use करेंगे, micro, बोलो कोई दिखकर, philus यानी word use करते हैं, हम लोग, external appearance के लिए, ठीक है, अंतर नहीं दि होगा, mega philus, micro philus, यह है, अपने पास, नहीं दिया, कोई नहीं, आओ मैं दिखाता हूं, मैं द्रॉ कर रहा हूं, फोटो, यह वाला फोटो तो दिखी रहा न दोस्तों, मुझे बताओ, पत्ते क्या इसमें छोटे-छोटे हैं, मुरू नाली, देखो तो, पत्ते छोटे है तो इसको क्या बोलेंगे, और Te certificate, इसको क्या बोलेगे, उर स्टेक को बढ़ाघा, थूछू इसको क्या बोलेगे, इसको क्या बोलेगे, माइक्रो फाक्वाइ्लस, अब आओ करते हैं थोड़ा सा, मैगा फास के बारे मैं, महाना, तो मैं कॉस्त जाना आ कारी। तो तुम लोग खोटों भी देख सकते हैं यह कुछ ब्रांच है चोटे-चोटे ब्रांच और इसके उपर बड़े-बड़े पत्ते आसे निकल के आजाते हैं देखने में काफी खुबशूरत होता है देखना ऐसे तो यह बड़े-बड़े पत्ते आ गए और ब्रांच चोटा-चोटा इसको क्या भोलेंगे mega filers क्या बोलेंगे दोस्त मेगा फालस याद रखना पत्ते बड़े stem छोटा मेगा फालस पत्ते छोटे stem बड़ा-microfilis नाम किससे देना है stem से कहां गया हूं नाम किससे देना stem से देना है leaves a small micro leaves large मेगा वो लो को देख कर बोलो नहीं एक्डामपल आपको तो थोड़ा पर नहीं है ना मैंने क्या दिखा दिया पत्ते इतने छोटे क्यों दिखाएंगे फ्रॉंट्स चलो कोई ने मैं एक मिनट बताता हुचिता अब मैं गूगल से दिखा देता हम दो तरह के लिप्स एक मिनटर को क्योंकि देखना जरूरी है ना समझना तो जरूरी है आओ बच्चों देख लो एक वार मेगा फाइलस लिए यह देखो मैक्रोफाइलस लिखा ना दिखा मैक्रोफाइलस यह मैक्रोफाइलस दिखा है मैगा फाइलस दिखा है मेगा फाइलस मेगा फाइलस फोटो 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 थो egan इस दिखा है मैक्रोफाइलस और मेक्षाइलूस. यह अड़े lorsviamente देखो तो छोटा सफ़ साव दोस्तों यह अड़े छोटा वालब कॉद्धि दिख रहा धे फॉति के निश्च्वेक इसमें अपत्ति छोटे चोटे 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 यह क्या हो गया माइक्क्रोफाइलस क्या हो गया माइक्च्रोफाइलस यह वी चोटा छोता भप और यह सल्वested कह रहा है अब अलग अलग तरह के होते हैं मैं तुम्हें बताऊंगा एक होता है complex एक होता है compound ठीक है तो उस आधार पर भी थोड़ा कहानी अलग हो जाता है मैं बताऊंगा आओ देखो कि अधिश्य को आईए देखें और इसके एग्जामपल्स क्या है दोस्तों इसके एग्जामपल एक्जामपल याद रखना क्योंकि एंसी आटी में गिवन है यह पॉधा इरेक्ट होता है प्रोस्ट्रेट जैसे हम लोग देखें अपने घर में घर में पेड़ पॉधा लगाए होगा ना यह पेड़ पॉध the stem is underground it is known as rhizome याद रखना राइजोम वर्ड किसके लिए यूज करते हैं वैसे यह मैं मॉर्फोलोजी में बताऊंगा बट याद रखना कोई भी stem जो जमीन के अंदर जाता है उसे कहते है राइजोम जिंजर नाम सुने हो अब एक टीपिकल दों लोगों को दिया हुआ है तुम बोलो कि अधिया हुआ है इसे सबसे पहले फ्राइल दोस्तों तो दिख रहा अब इसके अलाब यहाँ पर तुमको तो रामेंटा दिख रहा होगा बोलोगे हाँ रामेंटा तो रामेंटा कुछ नहीं होता है यह ब्राउन कलर का स्केल्स होता है यह क्या होता दोस्त ब्राउन कलर का स्केल्स होता है जो प्रेजन्ट होता है किसके उपर स्टेम के ऊपर प्रेजन्ट होता है बताइए कोई दिक आझी का D Tokyo नई बता देता हूं रूट को पता होगा सीद में दो पार्ट होते हैं beğ على यह claim नाम संहे हो यह बता है और यह बनाता है रूट सिस्टम तुम बोलोगे सबसे पहली बात तो सब आप जो बता रहे हो ना यहां सीड तो बनता नहीं है हम बोलेंगे बात तो सही है ना टेरीडो फाइटा में सीड नाम का कोई नहीं होता लेकिन एक कंसेप्ट है डवेंटीजियस रूट के लिए कि ऐसा रूट जो रेडिकल को छोड़के दुनिया में किसी चीद से बन जाए उसको हम बोलते है डवेंटीजियस रूट तो बताओ यह स्टेम से बन रहा है क्या मतलब क्या हुआ ऐसा स्टेम जो जमीन के अंदर है तो अगर स्टेम में रूट निकाल रहा तो इसको क्या बोलोगे डिक्कत है क्या नहीं कोई दिक्कत किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए है नहीं होता है रुम है और इनका काम क्या होता है? Ce n Śên Q नहीं छाम होता है प्रोटेख्शन का काम होता है. तो यहां पे कभी कभी निकल जाता है तो यहां पर ब्रांचन निकलता है पहले लीफ उसके बाद प्रांच ठीक है इन सारे स्ट्रेक्शस के बारे में थोड़ा-थोड़ा साथ सकते लबा रमेंट क्या हुता है जो स्ट्रक्चर प्रेजेंट है फैका प्रोटेक्शन के लिए सर्सीनेट वरनेशन क्या हुता है सूखे पत्थ यह बर्ड्स जहां से ब्रांचे ज्यान तो निकलेगा और यह तो प्रोटेक्शन के लिए रई राइजों क्या है ऐसा स्टेम जो धर्थी के अंदर है एडवन टीसियस रूट ऐसा रूट होता है यहां पर कहना गलत हो जाएगा स्टेम से निकलता है मतलब ऐसा रूट जो रेडिकल को छोड़के किसी भी चीज़ते बन जाए बोलो को दिकत बताओ फ्रॉंट का क्या होगा फोटोसिंसे स्टेम का क्या होगा इधर-उदर ट्रैंसपोर्टेशज यहां फन्य होता है यह सब भताने का तो जरूरत नहिन यह जब म्यद्स वेरी इंपोत इसका लाइफ साइ Sanskrit बहुत-बहुत-बहुत जाद्व खर तेकत आओ देके वह स्टार्ट करें अर्ट स्टार्ट करें मुरुन आली कता है स्टार्ट करें हाँ सबसे पहले हम बात करते हैं dre लुए यह यह çए निवर्फिल्स के अब भी मैं बताऊंगा ठीक है यह कहां पर प्रजंट होते हैं लीव्स के ऊपर ठीक है चलिए दियान चा देखते जाए फिर इस लीव्स के ऊपर बनते है इस पोरेंजिया क्या बनेगा इस पोरेंजिया इस पोरेंजिया वही सैक लाइक इस्ट्रॉक्चर थाली जैसा है ना पैकट उस पैकट के अंदर चोटे-चोटे-चोटे-चोटे- बसा लो अभी एक पर देख लो फिर मैं बताता हूं तो इसके उपर छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे cells बनते हैं इस-पोरिंजिया के अंदर इस cell को हम लोग कहते हैं spore mother cell क्या कहते है spore mother cell पूरा main plant body कैसा है two end है इसमें तो कोई confusion ही नहीं है sporophytic होते हैं ठीक है एस-पोरिंजिया के अंदर बन गया spore mother cell अब spore mother cell में होगा meiosis क्या हो जाएगा meiosis और बनेंगे spore क्या बनेंगे दोस्तों spore बनेंगे बताईए कोई दिक्कत है क्या अब यह spore क्या होगा जमीन के ऊपर गिरेगा क्या होगा पत्तों से निकल के आएगा और जमीन के ऊपर गिरेगा और germinate करना है start करेगा यानि वहाँ पर grow करेगा तुम बोलोगे ठीक है वो germinate करके pro thallus structure बनाएगा है ना छोटा सा ऐसा body like structure तुम एक body हो सकता एंथरीडिया कहला है एक कहला है और की कहला है क्यों कि एक body के अंदर बनेगा एंथरोज़वाइड यानि male gamit एक body के अंदर बन सकता है अब मेल gamit क्या होगा अगर पानी है तो वह तैरता हुआ जाएगा female gamit के पास तुम बोलोगे एक मिन इसका मतलब यह जो मामला चल रहा है यह जो मामला चल रहा अब यह मामला जमीन पर आ चुका है क्या तो निकल के आप जमीन पर आ तो जमीन पे यह आपस में क्या किया मतलब पानी में पानी के असपास. यह क्या कियो है? फोटिलाइज कर गये है यहुए यहां भी उसके मूव्मेंट को क्या कैरहे? ज्वाइडोगैमी और वहां पर भी क्या कहते थे? ज्वाइडोगैमी यह zygote क्या बनाएगा embryo और embryo से फिर बन जाएगा plant यह तो बहुत ही simple सा था यह तो बहुत ही simple सा था था कि नहीं था यार तुम लोग तो response से नहीं कियता है अगर यह था तो आईए देखें समझें और सीखें ठीक है यह थे पोरोफाइट बेर इस पॉरेंजिया बैटर सब टेंड़ बाइफ लाइक अपंड़ेज घॉल्ट फोरोफिल ठीक है क्या बोला है कि स्पोरोफाइट यानि प्लांट यह जो प्लांट होते हैं न दोस्त मैं ऐसे दिखाता हूं अना ब्रांच इंग ब्रांच इंग ब् लाइप लाइफ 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 प्ते के ऊपर यह पाया जाता है उसको कहते हैं हम लोग sporophylle क्या कहते है sporophylle ऐसा समझ लो जिस पते के ऊपर ये इस प्पोरिंजिया बनता है उस पते को हुँआ बोलें गहें sporophylle बताई यह कोई दिककत कोई दिककत नहीं है ठीक है प्लांट कहां प्लांट एस पॉरोफाइट मैंने बताए था प्लांट कैसे होते हैं एंडिपलोई होते हैं made of deployed cell and it reproduces by an app formation ॥ now, we will see spore को तब से कुछ थैंट उपया जाता है दोस लेफ को न स्ट जीए चैंदा स्पोरेंगा जाता तो तब से दुखुं 106 को यह यह यह-पारी कंच PAUL अच्य यहConnell धिंप लीफ को फॉर निम nice no problem, ठीक है, बहुत अच्छी बाद, most of the pteridophyte are homosporous, homosporous मतलब एक ही तरह के spore बनाएंगे, एक ही तरह के spore, चाहे तुम उसको male कालो, चाहे तुम उसको female कालो, कुछ भी कालो, but वो एक ही तरह के बनाते हैं, mostly, बताओ कोई दिक्ट, that is one type of spore are formed during reproduction, exception है कुछ-कुछ, some pteridophytes are heterosporous, that is two types of spores, microspore and megaspore, microspore कहते हैं, male वाले को, megaspore कहते हैं, female वाले को, बोलो को रिक्ट यहां दिया है, क्या, नहीं दिया है, ठीक है, यहां दिया ही, नहीं है, ठीक है, esport दो तरह के बना देते हैं, एक micro, जो की male gamit बनाएगा, एक होता है mega, जो की female gamit बनाएगा, चाहो तो इसमें लिख लेना, इसमें लिखा नहीं है, लिख लेना, बट mostly मैं तुम पता नहीं कर सकते, कौन सा male है, कौन सा female है, green and normal photosynthetic leaves are known as tropophils, याद रखना है, और foliage और vegetative leaves, अब देखो, पत्ते जो है न, नौर्मल पत्ते, उसको हम लिख tropophils कहते हैं, ठीक है, अगर उसी tropophils के उपर, ध्यान से सुनो, उसी normal पत्ते के उपर, ये अगर आ गया, तो क्या बोलोगे, sporophyll, क्या बोलोगे दोस्त, sporophyll, या फिर बोलोगे, reproductive leaf, बोलो कोई दिक्कत, देखो, and the leaves on which sporengia are formed, are called sporophyll, बताओ कोई दिक्कत, रे बैजा, कोई दिक्कत है, ये इसको बोलोगे, reproductive leaf, यानि ऐसे पत्ते जिसके उपर, spore का formation हो रहा है, sporengia are present in groups, these groups are called as soras, sorai are found on the sporophylls, sporophylls के उपर, तुम देखोगे, group में होते हैं, ऐसे, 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 तो इस पूरे structure को क्या कहते है, soras कहां गया, soras, बोलो कोई दिक्कत, अड़े, बताईए, कोई दिक्कत है क्या, रुनाली, तुरसे दिखाईए, sir, soras का, soras का मतलब ये पत्ते हैं न, ये पत्ते, ये ट्रोपोफिल है, मान लो ग्रीन पत्ता, लेकिन इस ग्रीन पत्ता के ओपर आगया है, छोटे-छोटे, इस पोरेंजिया, तुम बोलो कि हाँ, ठीक है, तो अब इस पत्ते का नाम क्या हो जाएगा, स्पोरोफिल, ठीक है, तुम को इस पोरेंजिया गूरूप में नहीं दिख रहा है , तो इस ग्रूप का नाम हो जाएगा, स्पोरोफिल और नॉर्मल ग्रीन कलर का पत्ता उसको क्या कहते है, Tropophyll, बाते कैते है있는 नॉर्मल ग्रीन कलर का पत्त को क्या केते है, मैंने अभी बताया है क्या होता है यह सपोर्स तो isporengia तो यहां पर बन गया, यानि यह reproduction तो कर ही रहे हैं सुनलो यह reproduction तो कर रहा है sporophyll और है photosynthesis भी कर रहा है यह photosynthesis भी कर रहा यानि दोनों ही काम कर रहा, सपोरोफिल है, reproduction प्रोडक्शन भी कर रहा है और फोटो सिंथेसिस भी कर रहा है ग्रीन पत्ता होने के वज़े से यह काफी यूनिक का एक्टर है थाना फर्न का बोलो कोई दिक्कत है बोलो कि नहीं इस के ब्रॉल अंढर ही ओता है श्रण क्या थे समोड़ा है लग्ला कर अबर दर पर्स अंढर ही ओता तो यह 2 ऊडर चोटे थिक्राइब दोस्तों यह क्या है यह क्या है दोस्तों यह क्या है दोस्तों यह क्या है दोस्तों यह क्या है नहीं लेकिन यहां पर दिक्कत है यहां पर लिख दिया ना अबेक्सियल सर्फेस और यहां लिख दिया अडेक्सियल सर्फेस क्या कहते हो अडेक्सियल मतलब ऐसा side होता है दोस्तों जो क्या करता है हमारे सूर्य को देख रहा होता है किसको देखता हो अपर फेस इसको लिख दो चाहो तो copy में लिख लो अपर फेस और इसको कहते है लूवर फेस तो तुम बोलोगे इसका मतलब कि यह जो-ष्प़ैंजीया बनता अंदर की तरफ ए आधर की तरफ निता लोर टैसकि तरफ पत्त कि यह एक्शली इसको ऐसे भी डिफाइन नहीं किया जाता ऐसे डिफाइन करते हैं यह जमीन है और यह पेड का एक्सेस है यह क्या है पेड का एक्सिस तो जो पत्ता ऐसे ऐसे बिछाते हैं न तो जो पत्ता उपर की तरफ देख रहा होता उसे कहते हैं अडेक्सियल सर्फेस और उसी पत्ते का नीचे वाला हिस्सा, उसे कहते हैं, लोवर सर्फेस यह अबैक्सियल, बोलो कोई दिक्कत, तुम बोलोगे, हाँ, वो तो बात वही हो गया, कि यह सन को फेस करेगा, यह नहीं करेगा, समझ भाया, उपर वाले को क्या बोलोगे, अबैक्सियल, और नीचे व ठीक है, ओके, यह सिंपल लीफ नहीं है, कमपाउंड लीफ है, आईए, आओ, यह है, यह है, गैमीटोफाइट, यह क्या है, गैमीटोफाइट, जो धर्ती पे आया था ना, तुम बोलोगे, हाँ, हाँ, आया तो था, वो अना है, चीज, तीन मिनट है, जल्दी से लेके, इ anticellular, inconspicuous, unclear, non-vascular, soiloid gametophyte is formed by the germination of each spore, which is also known as prothalus, formation of gametophyte takes place in the soil, therefore, it is free, independent and mostly photosynthetic, याद करो, ब्रायोफाइटा में इस पोरोफाइट बनता था, जो किसके ओपर depend करता था, गैमीटोफाइट के ओपर, याद आ रहा है, बोलोगे, हाँ, यहाँ पर भी एक स्पोर, दो स्प में fuse करें, देख रहो, male, female, दोनों एक ही जगह दिखा दिखा दिखा, यहाँ, देखो, एंथरीडिया, आर्कीओन, यह एक ही स्पोर के ऊपर, तो यह आपस में क्या करेंगे, fuse करेंगे, और यह जो थैलस structure है, यह जमीन के ऊपर पड़ा हुआ है, और यह green color का दिख रहा है भी कर जाएगा, तुमको पता ही नहीं चलेगा, ठीक है, यह multi-cellular होते हैं, याद रखना, unicellular नहीं होते है, हाना, non-vascular होते है, xylem fluid, नहीं पाया जाता है, ठीक है, इस structure को थैलस नहीं, प्रो थैलस करते है, थैलस मतलब होता है, body, थैलस मतलब क्या होता, body, तो main body क्या है है, दोस्त, main body is sporophyte, नहीं,, main body, mayn body is sporophyte, नहीं तो body से बनने वाला body, body, sen couldскर, प्रो मतलब प्रिमिटिव, पहले, प्रो थैलस मतलब हो इसलिए प्रोवर्ड यूज करते हैं थालस नहीं यूज करते हैं ठीक है यह mostly photosynthetic होते हैं इस गैमिटोफाइट के साथ यह थोड़ा सा गलत हो जाता है इसलिए तरीडोफाइट दुनिया में हर जगह तुमको देखने को नहीं मिलेगा कुछ कुछ जगह पर देखने को मिलता है बोलो कोई दिक्तत है क्या दोस्तों याद रखना में प्लांट वॉड़ी क्या है इसमें इस पोरोफाइट यानि डिप्लॉई हाना गैमिटोफाइट कैसा होता है इंडिपेंडेंट उसको घंटा कोई फर्थ नहीं परता है कि हमारा गैमिटोफाइट को कहते है प्रोफाइट के ऊपर मेल गैमिट अबॉपर हो सकता है या अलग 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 सबस्क्राइब बताओ को डिकत है क्या मैं यह तो कुछ है यह मैटिंग बंद होना वाला आएयो दूबारा स्वार्ट प्हीं हुड़ जो कि न सकती हुड़ झाल